Hello friends, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम किसी भी मूविंग ऑब्जेक्ट पे, लाइक जैसे कि कोई भी प्लेयर है उसके ऊपर यदि आपको ग्लो इफेक्ट देना है तो आप कैसे दे सकते हैं। तो ये स्पोर्ट्स वीडियो के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है ये चीज़। यदि आप किसी चीज़ को हाईलाइट करना चाहते हैं तो वहाँ पर ये एनिमेशन जो है बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। तो चलिए डायरेक्टली चलते हैं हम अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर और मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से आप किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर ग्लो एनिमेशन दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैं यहाँ पे एक वीडियो प्ले करके आपको दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे ये एक स्पोर्ट्स प्लेयर है, यहाँ पे ये वॉलीबॉल खेल रहे हैं और यहाँ पे किसी भी पर्सन को आपको हाईलाइट करना, जैसे कि मैंने यहाँ पे किया हुआ है। अब यहाँ पे आप अलग अलग तरीके से हाईलाइट कर सकते हैं। लाइक जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैंने सेवर का यूज़ करके जो यहाँ पे अलग अलग आप एनिमेशन यहाँ पे दे सकते हैं। इस तरीके से आप यहाँ पे एनिमेशन जो है चेंज कर सकते हैं, जो भी आप करना चाहते हैं। इस तरीके से आपको एनिमेशन चेंज कर लेना है। तो ये आप कैसे कर सकते हैं, पूरी चीज़ें बताने वाला हूँ मैं आपको ए टू जेड। तो चलिए सबसे पहले हमें क्या करना है कि After Effect हम अपना ओपन कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं आप, तो ये पूरा वीडियो है। तो इस वीडियो को मैं आप जो भी पार्ट हाईलाइट करना चाहते हैं तो उस पार्ट को आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो एग्जांपल के लिए यहाँ पे हम एक नया कंपोजिशन क्रिएट कर ले रहे हैं। अब देखिए यहाँ पे जो भी पार्ट आपको हाईलाइट करना है, लाइक जैसे कि मैं यहाँ से चाहता हूँ कि यहाँ से इस क्लिप को मैं हाईलाइट करना चाहता हूँ। तो सिंपल हमने क्या किया कि यहाँ पे इस पार्ट को यहाँ पे मूव कर दिया। Then यहाँ से मुझे चाहिए इतना पार्ट केवल मुझे हाईलाइट करना है। तो सिंपल मैंने यहाँ पे इसको यहाँ तक लेकर के आ गया। अब आपको करना क्या है कि यहाँ पे ये वाले पार्ट को आपको हाईलाइट करने के लिए सिंपल आपको इसमें डाल लेना है रोटो। तो रोटो करने के लिए सिंपल आपको आ जाना है, यहाँ पे डबल क्लिक करना है इस लेयर के ऊपर और सिंपल आपको यहाँ पे रोटो ब्रश को चूज़ कर लेना है। Then इसके बाद में आपको यहाँ पे पूरी बॉडी को जो है सिलेक्ट कर लेना है इस तरीके से। जैसे ही आप पूरी बॉडी सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे जो है रोटो ऑटोमेटिक जो है यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। अब जो पार्ट सिलेक्ट नहीं हुआ है तो उसको आपको प्रॉपर तरीके से सिलेक्ट कर लेना। लाइक जैसे कि ग्रीन कलर जो पार्ट सिलेक्ट नहीं है तो ये ग्रीन कलर का जो आइकन आपको दिखाई दे रहा है, तो इस तरीके से आपको पूरे पार्ट को सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर रहा हूँ। तो जैसे यहाँ पे सिलेक्ट हो जाए तो वैसे ही आपको क्या करना है कि यहाँ पे सिंपल जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसको डीसेलेक्ट कर दीजिए। तो ऑल्ट बटन को होल्ड करके रखेंगे, यहाँ पे डीसेलेक्ट कर देंगे आप इस पार्ट को, जो भी एक्स्ट्रा पार्ट है। जैसे कि मैं यहाँ पे पार्ट को डीसेलेक्ट कर दे रहा हूँ। एंड इसके बाद में आपको सिंपल क्या करना है कि आपको जो पूरा पार्ट है इसको सिलेक्ट कर लेना है। Then अब जैसे कि पार्ट पूरा सिलेक्ट हो चुका है तो आपको फ्रीज बटन पे क्लिक कर देना है। Then इसके बाद में यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगेगा प्रोसेस होने में और डिपेंड करता है कि आपके सिस्टम का जो कॉन्फ़िगरेशन है वो कैसा है। यदि सिस्टम का कॉन्फ़िगरेशन अच्छा होगा तो यहाँ पे बहुत ही जल्दी जो है ये पूरा सिलेक्ट हो जाएगा पार्ट। यदि सिस्टम का कॉन्फ़िगरेशन थोड़ा स्लो होगा तो थोड़ा सा टाइम यहाँ पे लग सकता है। तो आपको यहाँ पे वेट करना है सिंपल। जैसे ही पूरा प्रोसेस हो जाएगा then इसके बाद में आपको यहाँ पे नेक्स्ट प्रोसेस करनी है। तो हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे पूरा वीडियो जो है प्रोसेस हो चुका है। तो अब सिंपल करना क्या है आपको कि जितना पार्ट आपको चाहिए उतना ही पार्ट आप रखिए, अलग से बाकी पार्ट को जो है यहाँ पे क्रॉप कर दीजिए। जैसे कि हमने यहाँ पे इस पार्ट को रखा है, बाकी पार्ट को क्रॉप कर दिया है। तो ये चीज़ आप पहले कर लीजिएगा तो आपका जो प्रोसेसिंग टाइम है वो आपका यहाँ पे कम जाएगी, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल के लिए हमने क्या किया कि यहाँ पे सिंपल हम देखेंगे तो ये वाला पार्ट जो हमारा सिलेक्टेड हो चुका है, तो सिंपल हम इसको क्लोज कर देंगे यहाँ पे। देन हम यहाँ पे पार्ट देखेंगे तो पूरा का पूरा पार्ट जो है हमारा यहाँ पे क्रॉप हो चुका है। अब ये चीज़ यदि आपको ग्रिड नहीं दिखाई दे रही तो यहाँ पे सिंपल आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे पीछे का जो बैकग्राउंड है वो यहाँ पे हट जाएगा। तो इस, इसके बाद में आपको करना क्या है कि सिंपल आपको लेयर पे सिलेक्ट करना है, देन आ जाना है आपको लेयर पे और यहाँ पे आना है ऑटो ट्रेस पे। ऑटो ट्रेस पे आने के बाद में आपको यहाँ पे वर्क एरिया सिलेक्टेड करना है, आपका करंट फ्रेम सिलेक्टेड होगा तो यहाँ पे वर्क एरिया सिलेक्टेड करना है, देन इसके बाद में आपको ओके कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे करेंगे तो थोड़ा सा प्रोसेस होने में यहाँ पे टाइम लगेगा, देन इसके बाद में ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो अब आप देखेंगे यहाँ पे काफ़ी सारा जो मास्क है यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। तो अब सिंपल हम यहाँ पे एरो बटन पे क्लिक करेंगे, हम जाएंगे मास्क पे। अब यहाँ पे आपको काफ़ी सारे मास्क जो है यहाँ पे क्रिएटेड होकर के मिल, देखने मिलेंगे। अब हो सकता है कि आपकी वीडियो क्लिप में तीन से ज़्यादा मास्क आपको दिख रहा हो या फिर हो सकता है कम दिखाई दे रहा हो। तो हमको जो है फर्स्ट वाला मास्क रखना है, बाकी अदर जो मास्क है इसको हम डिलीट कर देंगे। तो सिंपल हमने यहाँ पे डिलीट कर दिया है। देन इस वाले मास्क को आपको क्या करना है कि कंट्रोल एक्स से कट कर लेंगे। देन आपको यहाँ पे न्यू एक सॉलिड क्रिएट कर लेनी है। तो सॉलिड किसी भी कलर की हो सकती है, आप ज़रूरी नहीं कि आप कोई सा भी कलर चूज़ कर सकते हैं कि ब्लैक करें, रेड करें, जो भी आप कलर चूज़ करना चाहते हैं। देन कंट्रोल वी कर देना है इस पर। तब आप देखेंगे पूरा जो मास्क था वो यहाँ पे आ चुका है सॉलिड पे। तो अब आपको करना क्या है कि यहाँ पे इसमें एक इफेक्ट अप्लाई करना है जिसका नाम है सेबर। तो सेबर यदि आप लोग के सिस्टम पे यदि इंस्टॉल नहीं है तो आप लोग इसको फ्री इंस्टॉल कर सकते हैं, ये पूरा एकदम फ्री है। आपको सिंपल जाना है वीडियो को पायलट का सेबर आपको सर्च करना है गूगल में और उसको इंस्टॉल कर लेना है। देन इसके बाद में यहाँ पे आपको इफेक्ट डाल देना है सेबर इफेक्ट। तो यहाँ पे आप देखेंगे सेबर इफेक्ट आ चुका है। देन कस्टमाइज कोर के अंदर जाना है आपको और यहाँ पे सेबर को चूज़ करके लेयर मास्क चूज़ कर देना है। अब यहाँ पे आप देखेंगे काफ़ी अच्छा इफेक्ट जो यहाँ पे आ चुका है। देन इसके बाद में आप इसका ब्लेंडिंग मोड चेंज कर सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे स्क्रीन कर दिया है। तो अब आप देखेंगे यहाँ पे जो है थोड़ा सा आगे पीछे हो रहा है ये चीज़। तो इसको आपको क्या करना है सिंपल कि जब आपने पेस्ट किया है तो पेस्ट करते टाइम पे आपको लोकेशन जो है सही रखना है। तो यदि आपने यदि लोकेशन सही नहीं रखी है तो गड़बड़ हो जाएगी। लाइक जैसे कि हम यहाँ पे देख लेते हैं कि हमने जो लोकेशन थी वो क्या रखी हुई थी। तो ये देखिए हमने जो यहाँ पे की फ्रेम थी वो हमने यहाँ पे दूर रखी हुई है, इस कारण से यहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है। तो अब सिंपल हम क्या करेंगे, इसको यहाँ पे मूव कर लेंगे। तो ये देखिए हमने यहाँ पे इसको मूव कर दिया है। तो अब जो है यहाँ पे प्रॉपर सही सेट हो चुका है। ये देखिए प्रॉपर सही सेट हो गया यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना पेस्ट करते टाइम पे की फ्रेम को प्रॉपर यहाँ पे रखना है, यानी कि जो टाइम इंडिकेटर आपका प्ले हेड है वो स्टार्टिंग पॉइंट पे होना चाहिए, ठीक है, तभी आपका जो है यहाँ पे सही से सेट हो पाएगा। तो ये देखिए काफ़ी अच्छा जो है हमने यहाँ पे जो है आउटलाइन यहाँ पे निकाल ली है। अब इसको आप चेंज कर सकते हैं आपके अकॉर्डिंग, जो भी डिज़ाइन चाहते हैं आप उस डिज़ाइन पे चेंज कर सकते हैं। अब पीछे का वीडियो आपको नहीं दिखाई दे रहा है, वीडियो लाना है आपको, तो सिंपल क्या कर सकते हैं, इसका कंट्रोल डी कर दीजिए यहाँ पे वीडियो को सिलेक्ट करके और सिंपल इसमें आकर रोटो ब्रश को डिलीट कर दीजिए यहाँ पे। तो पीछे का बैकग्राउंड जो आप देख सकते हैं यहाँ पे पीछे का बैकग्राउंड यहाँ पे आ गया है और हमारा सब्जेक्ट भी हाईलाइट हो चुका है। अब आपको यहाँ पे चाहिए कि पीछे का जो वीडियो है, वीडियो का बैकग्राउंड है, जो भी चीज़ें हैं यहाँ पे थोड़ा सा कम दिखाई दे, हल्का सा डल टाइप से दिखाई दे और वीडियो हमारा सब्जेक्ट जो है वो ज़्यादा हाईलाइट हो। तो इसके लिए आपको करना है कि न्यू और एक सॉलिड क्रिएट कर लेना ब्लैक कलर का, देन इसको नीचे लेकर के आ जाना है वीडियो के जस्ट बीचों बीच में। देन इसकी जो ओपेसिटी है वो आपको यहाँ पे कम कर देनी है, लाइक जैसे कि मैंने यहाँ पे इसको कर दिया फिफ्टी, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे काफ़ी अच्छा जो है यहाँ पे हाईलाइट हो रहा है, हमारा सब्जेक्ट जो है हाईलाइट हो रहा है और पीछे का बैकग्राउंड भी दिखाई दे रहा है और सब्जेक्ट भी हमारा हाईलाइट हो रहा है। अब इसका डिज़ाइन कैसे चेंज करना है आपको, तो सिंपल आपको आ जाना है ऊपर जो ब्लैक सॉलिड हमने जिसमें मास्क पेस्ट किया हुआ था उस पर आ जाना है आपको। देन इसके बाद में आपको यहाँ पे काफ़ी सारे जो है यहाँ पे प्रीसेट्स मिल जाते हैं, तो आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं जो भी आप चूज़ करना चाहते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे एनर्जी चूज़ कर दी है, तो ये देखिए बहुत ही अच्छा जो इफेक्ट आपको यहाँ पे देखने मिल रहा है। अब यहाँ पे आप इसको एनिमेट भी कर सकते हैं। एनिमेट कैसे करना है आपको, लाइक जैसे कि यहाँ पे आ जाना है आपको और यहाँ पे लाइक की लगा देनी है आपको जितने भी फ्रेम का आप एनिमेशन करना चाहते हैं। जैसे एग्जांपल के लिए मैंने यहाँ पे कर दिया है, तो आपको एंड ऑफसेट पे की लगा देनी है और स्टार्टिंग में आकर के आपको यहाँ पे क्या कर देना है, इसको ज़ीरो कर देंगे। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे ज़ीरो कर दिया है, तो काफ़ी अच्छा एनिमेशन जो है आपको यहाँ पे इस तरीके से देखने मिल जाता है। ये देखिए पूरा ऐसा लाइन जो है एनिमेट होते हुए फायर जाएगा। अब यहाँ पे सिंपल आपको करना क्या है कि यहाँ पे अब जो की है इसको आप जैसे दूर रखेंगे तो आपको जो एनिमेशन है वो थोड़ा सा स्लो मोशन में दिखाई देगा इस तरीके से। तो यदि आप इसको एनिमेट करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप इसको एनिमेट भी कर सकते हैं। यदि आप चाहते हैं डायरेक्टली केवल दिखाना तो सिंपल आप दिखा भी सकते हैं। एनिमेशन ये इन हो गया, अब इसको आउट एनिमेशन भी करना है आपको तो सिंपल आप क्या कर सकते हैं कि स्टार्ट ऑफसेट पे क्लिक करेंगे और आगे जा करके इसको यहाँ पे ज़ीरो कर देंगे। तो यहाँ पे इसको हंड्रेड परसेंट कर देंगे तो ये एनिमेशन आउट भी हो जाएगा। ज़ीरो से हंड्रेड कर दिया आपने तो ये एनिमेशन इन हुआ और ये एनिमेशन आउट हो गया। तो यदि आप इस तरीके से लाइन को एनिमेट करना चाहते हैं तो यहाँ पे एनिमेट कर सकते हैं। और यदि आप चाहते हैं कि डायरेक्टली आपको जो है केवल एनिमेशन डायरेक्टली दिखाना, कोई एनिमेशन नहीं चाहिए, तो आप सिंपल ये कीज़ ना लगाएं तो फिर इसके बाद में डायरेक्टली आपका जो है पूरा का पूरा ऑब्जेक्ट यहाँ पे दिखाई देने लग जाएगा, हाईलाइट हो जाएगा। अब यहाँ पे आप चाहें तो जो भी आप चाहते हैं तो वो यहाँ पे कलर जो है चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे काफ़ी सारे यहाँ पे आपको प्रीसेट देखने मिल जाते हैं, तो जो भी कलर आप चाहते हैं वो कलर्स यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं, वो प्रीसेट यहाँ पे चूज़ करके इसको चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे कलर भी आपको डायरेक्टली कोई चेंज करना है तो वो डायरेक्टली आप यहाँ पे कलर भी चेंज कर सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से आप कलर भी यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। तो बहुत ही इजी प्रोसेस है। तो यदि आप लोग इस तरीके से कोई भी स्पोर्ट्स इवेंट वगैरह का कोई वीडियो यदि कर रहे हैं और वहाँ पे किसी भी ऑब्जेक्ट को, किसी भी पर्सन को हाईलाइट करनी है आपको, तो आप इस तरीके से यहाँ पे कर सकते हैं। तो आई होप आज का ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। यदि आप लोग इसी तरह के और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखना चाहते हैं तो मुझे नीचे कमेंट करके बताइए, मैं जल्द से जल्द उन टॉपिक पर वीडियो लेकर के आ जाऊँगा। तो फ्रेंड्स मैं मिलूंगा एक नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में, तब तक के लिए take care and be creative.